एक नमबर एक नमबर तो आप यह स्टोन निकलते हैं पानी से बहर तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में तो आज मैं जा रहा हूँ इंदापुर गाओ में इस पेशली स्टोन लिफ्टिंग के लिए तो वहाँ पर हमारे एक फ्रेंड है बलवन तो हम उनसे मिलेंगे और वहाँ पर स्टोन लिफ्टिंग करेंगे मेरा दो दिन का वहाँ पर स्टे होने वाला है तो आभी मैं निकल चुका हूँ एक गंटे देड़ गंटा हो गया दो पुने सिटी से बाहर आगया हूँ लेकिन लोग इतने चुका मतलब कि पुने सिटी से बाहर निकल रहा था ना तो मोस्टली दस में से पाच लोग चाहे वो टू-विलर हो या फिर फॉरू-विलर हो सब 10 में से 5 लोग फोन यूज करी रहते इतनी मतलब कुछ फरक ही न नहीं चल रहा अच्छे से गाड़ या नहीं चला रहे कुछ ने सब का फोज में ध्यान क्या पता इतना क्या इंपोर्टेंट इन लोगों का अउगड़े इसे लोगों का चलो अभी चलते हैं अभी थक गया हूं मेरे तो यह तुखने लग गया है मेरा मेरे को एक तो जादा सांग ड्राइब का आदत नहीं है अभी बहुत दिनों बाद में निकला हूं टोटल 150 किलोमेटर से 150 155 अभी 83 किलोमेटर से कंपलीट हो चुका है अभी निकलते हैं तो गुड़ मॉर्निंग आज है नेक्स डे मैं पुरा फ्रेश हो चुका हूं नहालिया है अभी खाना कात सांगाय हो और निकलते हैं चलू लिटी के लिए चलिए आप से बहुंति मभा भी घाका भी मिलवाता हूं हो चलो तो पहले खाखाना खा लेते हैं क्योंकि पेट काकड़ी को भी काटे होते हैं हमारे पास पहुचने तक मतलब बहुत सारी प्रसेस होती है उसके बाद हमें ऐसे लगता है कि काकड़ी नौर्मल है ककड़ी क्युक्यूमबर लेकिन उसके काटे वगरा रहते तो जो नारमस रते वह हमें पहुचाने तक उसे साफ करके सब हमें मिलता है और यह है बलून दादा भी गो जातो है या तो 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 यह जो आभी किया यह नेचिघल स्टोन था और वह जो गोल वाला रहत है वह क्या है तो हिस्तोरिकल टेमपल स्टोन दॉनों में क्या फ़र्ट कहां मॉस्टली या कि यह नाँ स्यमेंटरीकल लेकिन उसको बनाया ही गया है लिफ्ट करने के लिए अब यह जो स्टोन है वो ऐसा कुछ उसका शेप नहीं कि आप उसको आइडिली ग्रिप कर सको तो यह डिफिकल्ट पढ़ता है फिर यह डिफिकल्ट है कि में ट्राइब करता है ओके कमान एक नंबद एक नंबद एक नंबद एक नंबद कि आपको हनुमान जम्ट पूजिशन में है हाथों को ऐसे ग्रिप करना है आप इस ग्रिप को क्या बोलते हैं जो नहीं माली अब थम को इस तरके से आगे रखते हैं और आपको आपको ऐसे नीचे प्लेश करना है बाक आपकी नेक जो है वह अपको आपके के घ combination के एक पया रखेैं लेटサब्ट खली काला धकला हात चैतीने फुड धकला जला जासत वीचर करूना का अंग्टे सर अठेवा यह फुड यह फुड यह फुड हात सर अठेवा फुड यह पतास ठेकवा खली अले उचला जोली सोडुना का जी बाथाथाची जोली सोडाइची ने उचला जोली सोडाइची ने जी बाथाथाची गिली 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 एक नमबर फिर भाईची आता फिर भाईची ए डिए एलिप्ट एलिप्टे एलिप्टेली औच एलिप्टेली और श्टक्षेल्ट 1ooo कि इस टोन लिफ्टिंग के साइड इफेक्ट्स कि अधी बसाइज खली अनंतर मंग हाग टाक है जे चातनु फुट ठाकला जे हाथा उरगे हेची सगडी आली ढीप इनल काराज़ डीप कि अब खुश्क पुलीट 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 आलीट लबले Suppose एक नंबर की लिया फिरती है फिरती है फिरती है फिरती है तो अब ही हम्हारे 4th destination पर आये हैं पहला नैचरल स्टोन लिया फिर उसके आध सेकेंड और पिछले जोग यह था थोड़ अब यह 4th है और यह stone है पानी में तो यह बच्चों ने फेक दिया था तो अब ये स्टोन निकलते हैं पानी से बाहर चुलो तो फाइनली हमने वहां से ये स्टोन यहाँ पे निकाल दिया है पूरी वाट लग गई है निकालने में इतना थक गए है अभी देखते हैं थोड़ी देर बाद लिफ्ट करते हैं ये भी बहुत बड़ा है तो लेला साथ कि अड़ी अजरत आरथा अशा कि तो परिःपकुदा आलेला है लगना और ने तेची पी वही वहीं जगना साकि अशा आप शुदा ओरीजिन इंडिया तुने बाहरता तुने अजय श्टोन बोलेत ना ओरीजिन बाहरता तुने पन ही अजय आटलस श्टोन महनून अक्या जगा मत दे वाप पर लिजाते आटलस श्टोन इसंपी ए रिसलिंग महनून अक्या जगा मदे अलम्पिक मदे रेशलिंग ऑगया घ्या तो पैस एक बिक्षिंग पर अगएंगो ज़्टिंग आट वर्डवांद अक्या जगा मधे अगया एग एल मध्या अजय इस्टोरीकाल लिप्टिंग श्टोन च्या डगडी बोटी आसे हला का स्कूशन नहों है और अन्य उचलने मच्चकारन मंजेट वह एक है कि अधिया ना ने कर दो अधिया आनि मानुस घचा समुर्ण बोर स्कूशन नामस्तख हो तो मंजे मंदीर है और पिछ अहीं था गड़े डिन जीश्या की इविश्चा बाहर सकते है स्कूर अगयाश्चकारोकम्ट एक अधिया था नियुक्तव कारे बनुसले ग्लाद था व्हे प्लाय उच आपने ले जेपन का हरेड़ेली पूर्ण होती हो अशी लोग तहला मागने मागते हैं तो उचलने करते हैं अध्य अध्यात्मेक्टर शैथ ज़िए जाओन उचलना ज़े चार लोक बगता ते लोक कना प्रिशेट करते हैं जो जो शुता में मला बोलों ने वी चार लोक अगर दोखिंग साइब हो टक लादे अंक पहलेगए में धान नहीं कुद्जा fog गोटी होते ही ही हुआ हुआ हां हुआ हुआ क प्सुट। हुताइट निष्ट हो ऐ whole को थे मिच मिचिनोअ फुड़ांगे पाइट उट्छाल इन्हेल करने ओ इन्हेल करने ऑफ फिर ओ फिर्टी फिरली निर्ली उंत पर अबन पर उड़कर उड़कर उयर, ठेश्टमक वण travelling चैसित Like showers तॉ ठेट करशेश. पिरली, सोडुनों को, सोडुनों को, सोडुनों को, ठीग है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि वो स्टोन पानी में डाला था बच्चों ने तो हमने वहाँ से निकाला और वापिस ऐसा कुछ ना हो इसलिए हमने वो स्टोन उठा के वहाँ पे एक पास के कार बहराउनाथ के टेंपल में जाके रख दिया तो इसलिए हम वो गाड़ी पे लेके गएते दिए हम जाओ गड़े बुड़ी परने दाली भाई जै फुड़े थुड़े फुड़े उचलती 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 तो अभी हम हमारे फिफ्ट डेस्टिनेशन पर आए तो अभी लास्ट जो था वो तो हिला भी नहीं वो बहुत है भी था मेरे अकॉर्डिंग और भाई अभी वही बोल रहे है वन फिफ्टी केजिस के अकॉर्डिंग रहे गाई वो यहां पर मेरे सारे फिंगर्स चपाती होगी उसकी तो अभी यह एक लास्ट ट्राइ करेंगे और इसके बाद एक सबसे बड़ा स्टोन है यहां पर कितने केजिस का केजी तो नहीं लेकिन कोई उठाता ही नहीं ना वेशे वो केजी की तो आइडिया नहीं है लेकिन हां हो सकता है कि सबसे बड़ा स्टोन आज तक का इंडिया नंबर ने इंडिया में तो रहेंगे उससे भी बड़े लेकिन देखते हैं वह कैसे आपको स्टोन दिखाते हैं चलो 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 तो यह है वह सबसे बड़ा स्टोन और जितना भी दिख रहा है ना उससे और तो बहुत बड़ा है इसको तो कोई उठाता ही नहीं है देखते हैं आप यूटा सकते हैं तो अब चलते हैं घर पर और आपको फिर सारी अपडेट्स देता हूँ तो दोस्तो जैसे कि आपने पूरे वीडियो में देखा होगा तो मैं आया था पुने से इंदापूर अल्मोस्ट वन एक्षप्रियेंस ता और जो स्कूल में हुआ वह तो बहुत ही बैस्ता तो मेरा ओर ओफटानी स कव मुझे लिफ्टिंग करने में बहूत सारी दिक्रत आई लेकिन यह यह जो experience था ना वो बहुत बैस्ता और जो school का हुआ वो हमने ऐसे सोचा भी नहीं था वो मतलब lifetime याद रहने आला experience था तो अभी बलवन दादा आपको stones के बारे में information देंगे और उनका experience शेयर करेंगे जो उन्होंने पास 3-4 सालों में stone lifting से मिला है so यह जो stone आप देख रहे हो यह एक historical lifting stone है इसकी एक history है workout से related जैसे आप यह आप देख रहे हो जो gym है gym के अंदर barbell है dumbbells है plates है जिसको आप उठाते हो आपकी strength बढ़ाते हो आपकी hypertrophy build करते हो hypertrophy बढ़ाते हो तो जो पहले का time था जिस time पे barbells नहीं थे dumbbells नहीं थे तो उस time पे wet training के लिए वहाँ जो लोग थे वो एससे stones को lift करते थे एससे stones उठाते थे shoulder को उपर लेते थे इसको लेके squats करते थे इसको उठा के जो भी हनवान temple होते या फिर शुजी के temple होते काल भेरोनाजी के temple होते थे तो वैसे temple को ऐसे round लगाते थे कि जो उनकी strength बड़े उनकी build अच्छी हो और इसका origin भी इंडिया से है न शायद हाँ यह जो stone है जैसे आपने देखा है जो strongman होते हैं उनके competition जिसको भी मालूम है जो strongman competitions होते हैं तो वहाँ पर सही जो concrete के stone ball होते हैं जिसको Atlas stone कहते हैं तो वो भी एक जो अपने जो इंडिया के जो एसे जो stone balls है जिसको हम historical stones बोलते हैं वो उनीकी एक copy है उनीको copy करके उन्होंने जो Atlas stone है वो बनाई हुए है inspiration and origin from India इंडिया यस तो बस दोस्तो यही था आज का वीडियो अगर आपको कुछ भी doubts होंगे stone lifting के related आप बलवन दादों को contact कर सकते हो या मुझे contact कर सकते हो दोनों के instagram ideas मैं नीचे mention कर दूँगा description में और वीडियो कैसा लगा वो ज़रूर बताना और वीडियो को like ज़रूर करना, comment करना, अपने दोस्तों के साथ share ज़रूर करना और stone lifting ज़रूर try करना तो बस मिलते आप से एक और वीडियो में अगर इस वीडियो को अच्छा response आया तो हम try करेंगे कुछ तो अलग करने के लिए तो बस कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना और चैनल सब्सक्राइब करके जाना तो मिलते आप से next वीडियो में बाई बाई के जो है बना खुद जीरो से उससे अब का ही तुम ले लोगे के मेरे जैसा मैं बस एक मैं हूँ चीज आगरी